हेलो दोस्तों दोस्तों एनसीईआरटी के साइंस निचोड़ सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों एनसीईआरटी साइंस सीरीज में हम लोग क्लास सिक्स से स्टार्ट किए थे और तीन चैप्टर को हम लोग ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। अब चैप्टर फोर में हम लोग देखेंगे वस्तुओं का समूह बनना, वस्तु का समूह कैसे बनता है और वस्तु के कुछ गुण को हम लोग जानेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम आपके लिए क्लास सिक्स का जो चैप्टर चार है उसके सारे कॉन्सेप्ट को यहाँ पे लाए हैं। एक एक पॉइंट को हम लिखे यहाँ पे, लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी को यहाँ पे रखे हैं। दोस्तों अगर आप चाहते हैं अपने साइंस के लेवल को बेस्ट करना और एनसीईआरटी का लाइन बाय लाइन पढ़ना और उसके निचोड़ को समझना, तो दोस्तों यह चैनल आपके लिए है। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों इस वीडियो को देखिएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। लाइन बाय लाइन हम बनाए हैं और पूरा एनसीईआरटी को निचोड़ने की पूरा कोशिश की है। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, वह पदार्थ जो आसानी से दबाए अथवा खरोचे जा सकते हैं उन्हें कहा जाता है। दोस्तों ऐसे पदार्थ जिन्हें हम आसानी से दबा सकते हैं या खरोचे जा सकते हैं वैसे पदार्थ को दोस्तों क्या बोलते हैं, कोमल पदार्थ बोलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, ऐसे पदार्थ जिनको दबाना या संपीड़ित करना कठिन होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कठोर पदार्थ। तो दोस्तों कुछ ऐसे भी पदार्थ होते हैं जिन्हें दबाना मुश्किल होता है, जिन्हें संपीड़ित करना कठिन होता है, वैसे पदार्थ को दोस्तों हम लोग क्या बोलते हैं, कठोर पदार्थ बोलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, कोमल पदार्थ के उदाहरण है। कोमल पदार्थ के बहुत सारे उदाहरण है, लेकिन एनसीईआरटी में जो उदाहरण है दोस्तों उसको ध्यान रखना है, उस पर क्वेश्चन बनते हैं, रुई और स्पंज। अगला प्रश्न है, कुछ धातु अपनी चमक को खो देते हैं, इसका कारण क्या है? तो दोस्तों जो धातु होते हैं आप देखे होंगे धातु में एक चमक होता है, लेकिन जब धातु को हम हवा में छोड़ देंगे तो वो हवा और नमी के साथ अभिक्रिया करके, ठीक है, अपने ऊपर एक परत जमा लेते हैं, जिसकी वजह से उनका जो चमक होता है दोस्तों वो खो जाता है। ठीक है, जैसे आप जानते ही होंगे दोस्तों, लोहा जो होता है लोहा के ऊपर एक परत बन जाता है जिसको हम लोग जंग बोलते हैं। तो आगे वाला क्लास में सारा चीज़ को सीखेंगे, अभी हम लोग क्लास वाइज कर रहे हैं और जितना जिस चैप्टर में दिया है हम लोग उसी का बात करेंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, जो पदार्थ जल में घुल जाते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? दोस्तों जो पदार्थ जल में घुल जाते हैं या किसी घोल में मतलब किसी द्रव में घुल जाते हैं दोस्तों उसे विलेय या घुलनशील पदार्थ कहते हैं। एक ऐसे पदार्थ जो जल में नहीं घुलते हैं, तो ऐसे पदार्थ दोस्तों जो जल में नहीं घुलते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? दोस्तों उन्हें कहा जाता है अविलेय या अघुलनशील पदार्थ कहा जाता है। अगला प्रश्न है, ऐसा पदार्थ जो दूसरे पदार्थ को अपने अंदर घोलता है उसे क्या कहा जाता है? तो कोई पदार्थ दोस्तों दूसरे पदार्थ को घोलता है तो उसे हम लोग बोलते हैं घोलक बोलते हैं या उसे विलायक भी बोला जाता है। जैसे पानी दोस्तों, पानी जो होता है बहुत सारे पदार्थों को अपने अंदर घोलता है, इसीलिए पानी को हम लोग क्या बोलेंगे दोस्तों, घोलक बोलेंगे। ठीक है, घोलक या विलायक जो होगा दोस्तों ठोस भी हो सकता है, द्रव भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, हाथ में लगे तैलीय पेंट या अलकतरा को कैसे साफ किया जाता है? ठीक है, तो दोस्तों जब हाथ में तेल लग जाता है या अलकतरा लग जाता है दोस्तों, तो उसको हम लोग साफ करते हैं। किससे साफ करते हैं? किरोसिन तेल से, या इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मिट्टी तेल। तो दोस्तों आप देखे होंगे जब हाथ में पेंट उंट लग जाता है या अलकतरा लग जाता है तो उसको साफ करने का जो सबसे अच्छा तरीका होता है किरोसिन तेल से उसको साफ कीजिए। किरोसिन तेल क्या करेगा दोस्तों, अलकतरा को या उस पेंट को अपने अंदर क्या करेगा, घोल लेगा, जिससे आपका हाथ क्या होगा दोस्तों, साफ हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाथ में लगे अलकतरा या पेंट को किससे साफ किया जाता है? किरोसिन से कैसे साफ किया जाता है दोस्तों? तो किरोसिन क्या करता है, उस अलकतरा या पेंट को क्या करता है, अपने अंदर घोल लेता है। अगला प्रश्न है, पानी की निश्चित मात्रा में किसी पदार्थ की अधिकतम घुली हुई मात्रा को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों किसी द्रव में, जैसे पानी में, अगर कोई पदार्थ अधिकतम मात्रा में घुली हुई है तो उसको हम लोग बोलते हैं विलीयता। विलीयता का मतलब हो गया दोस्तों किसी पदार्थ में घुले हुए पदार्थ की अधिकतम मात्रा, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, विलीयता बोलेंगे। जैसे दोस्तों अगर हम चीनी को घोल रहे हैं, ठीक है, पानी में, तो चीनी को अगर आप घोलिएगा दोस्तों पानी में तो 30 ग्राम के लगभग चीनी 100 एम एल पानी में घुलेगा। या नमक का बात कर लेते हैं, तो नमक का बात करेंगे तो नमक भी 30 के आसपास जो होता है दोस्तों 100 एम एल पानी में घुलता है। तो नमक का जो विलीयता हो गया वो कितना हो गया, 30 ग्राम पर 100 एम एल। तो किसी भी पदार्थ का विलेयता अलग अलग होता है, किसी पदार्थ में अधिक चीज़ें घुली जा सकती हैं, किसी में कम घुली जा सकती हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, ऐसा विलयन जिसमें और पदार्थ नहीं घुल सकते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो दोस्तों ऐसे विलयन जिसमें पूरा पदार्थ घुल चुका है, अब और अधिक पदार्थ नहीं घुलेगा, वैसे विलयन को दोस्तों हम लोग क्या बोलते हैं, संतृप्त विलयन। जैसे दोस्तों एक मान लीजिए जल हो गया, 100 एम एल जल लेते हैं दोस्तों, 100 एम एल पानी लेते हैं, जल लेते हैं। अब इसमें आप नमक घोलिएगा तो घुलते जाएगा, घुलते जाएगा, घुलते जाएगा। एक समय आएगा दोस्तों जब इसमें नमक नहीं घुलेगा, तो 30 ग्राम दोस्तों समान ताप पे 30 ग्राम नमक ही घुल पाएगा 100 एम एल पानी में, इससे अधिक जो है वो नमक नहीं घुलेगा। तो ऐसे विलयन को दोस्तों हम लोग क्या बोलेंगे, संतृप्त विलयन बोलेंगे। लेकिन एक ऐसा विलयन है जिसमें नमक हम मात्र 10 ग्राम घोले हैं और जल कितना है, 100 एम एल। तो इसमें देखिए दोस्तों पूरा घुलने का क्षमता कितना है, 30 ग्राम, और 10 ग्राम घुला है, 20 ग्राम और घुल सकता है। तो ऐसा विलयन जिसमें और पदार्थ घुल सकता है वैसे विलयन को बोलेंगे असंतृप्त विलयन। और जिसमें पूरा पदार्थ घुल चुका है उससे अधिक पदार्थ नहीं घुलेगा, तो वैसे विलयन को दोस्तों हम लोग क्या बोलेंगे, संतृप्त विलयन बोलेंगे। तो संतृप्त विलयन का मतलब हो गया ऐसा विलयन जिसमें पूरा पदार्थ घुल चुका है, अब और पदार्थ नहीं घुल सकता है, उसे बोलेंगे संतृप्त विलयन। और ऐसा विलयन जिसमें पदार्थ जो है पूरा नहीं घुला है और भी पदार्थ आप घोल सकते हैं, उसको बोलेंगे असंतृप्त विलयन।
अगला प्रश्न है दोस्तों, ऐसे संतृप्त विलयन जिन्हें गर्म करने पर और पदार्थ घुल सकते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो दोस्तों ध्यान रखेंगे, संतृप्त विलयन में तो कोई पदार्थ अब घुलेगा नहीं, जितना उसका अधिकतम क्षमता था वो तो घुल चुका है। लेकिन दोस्तों अगर संतृप्त विलयन को आप गर्म करेंगे तो कुछ और भी चीनी उसमें, कुछ और भी पदार्थ उसमें घुल सकता है। और वैसे विलयन को दोस्तों हम लोग बोलते हैं अति संतृप्त विलयन। ऐसे विलयन जिनमें ताप गर्म करने पर कुछ और भी पदार्थ घुल सकते हैं उनको बोलते हैं अति संतृप्त विलयन। तो अति संतृप्त किससे बनेगा दोस्तों? संतृप्त विलयन को जब ताप करेंगे, गर्म करेंगे तो वह बन जाएगा अति संतृप्त विलयन। ये इसका एग्जाम्पल क्या होता है दोस्तों? तो पाग आप देखें, पाग अगर ठंडा पानी रहेगा दोस्तों तो चीनी को मिलाइएगा या नमक को मिलाइएगा तो 30 ग्राम घुलेगा, लेकिन ताप को और बढ़ा दीजिएगा तो अब 30 ग्राम की जगह पर 10 ग्राम और बढ़ जाएगा और इसमें अब नमक जो है 40 ग्राम घुल सकता है। ठीक है, यह भी एक फिक्स होगा। तो पहले घुलता था समान ताप पे 30 ग्राम घुलता था मैक्सिमम, तो उसको संतृप्त विलयन बोलेंगे। लेकिन ताप के बढ़ाने पर 10 ग्राम और घुल गया तो वैसे विलयन को हम लोग बोलेंगे असंतृप्त विलयन। तो दोस्तों क्या होता है, असंतृप्त विलयन में जो पदार्थ घुले होते हैं ताप के बढ़ने के कारण घुले होते हैं, लेकिन जैसे ही वह विलयन ठंडा होगा दोस्तों तो जो चीनी एक्स्ट्रा घुला था, जो नमक एक्स्ट्रा घुला था, जो पदार्थ अधिक मात्रा में घुला था वो फिर बाहर आ जाएगा। मतलब दोस्तों इसको हम ठंडा करेंगे तो ये 40 ग्राम में 10 ग्राम जो एक्स्ट्रा घुला है वो फिर बाहर आ जाएगा और जो 30 ग्राम पहले घुला था उतना ही घुला रहेगा। अति संतृप्त विलयन कब बनेगा? जब ताप को बढ़ाएंगे तब। अगला है दोस्तों, ताप बढ़ाने पर जल में किसी ठोस की घुलनशीलता पर क्या फ़र्क पड़ता है? दोस्तों अगर किसी द्रव में ठोस को घोल रहे हैं, किसको घोल रहे हैं? ठोस को घोल रहे हैं, तो ताप बढ़ाएगा तो ठोस अधिक से अधिक घुलेगा। मतलब ठोस की घुलनशीलता जल में ताप के बढ़ाने पर क्या होता है दोस्तों? बढ़ जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ताप बढ़ाने पर गैस की जल में घुलनशीलता पर क्या फर्क पड़ता है? तो घुलनशीलता घट जाता है। दोस्तों ध्यान रखेंगे, अगर हम पानी में, मान लीजिए जल में, जल में अगर ठोस को घोलेंगे तो ताप को बढ़ाने पर इसका घुलनशीलता दोस्तों बढ़ जाएगा। लेकिन इसी जल में अगर हम किसको घोलेंगे, गैस को घोलेंगे दोस्तों, तो ध्यान रखेंगे घुलनशीलता जो है दोस्तों घट जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी ठोस को किसी जल में घोलेंगे तो ताप के बढ़ाने पर उसकी घुलनशीलता बढ़ जाएगा। जैसे चीनी और पानी को घोले तो पानी में अगर चीनी आप घोल रहे हैं और ताप को बढ़ाएगा तो चीनी और से अधिक घुलेगा। और अगर आप जल में ऑक्सीजन को घोल रहे हैं और टेम्परेचर को बढ़ा रहे हैं तो ऑक्सीजन का जो घुलनशीलता है दोस्तों पानी में वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो गैस के केस में उल्टा हो रहा है, ध्यान रखेंगे। इसीलिए दोस्तों आप देखे होंगे गर्मी के दिनों में बात करेंगे तो गर्मी के दिनों में ताप अधिक होता है, इसीलिए ऑक्सीजन कम घुला रहता है किसमें, पानी में। लेकिन ठंडा में बात करेंगे तो ठंडा में क्या होता है, टेम्परेचर कम होता है, इसीलिए ऑक्सीजन जो होता है ठंडा में अधिक घुला रहता है। इसीलिए दोस्तों मछली जो होता है दोस्तों आसानी से सांस ले सकता है ठंडा के दिनों में, जबकि गर्मी के दिनों में उन्हें दिक्कत होता है, क्योंकि ऑक्सीजन का घुलनशीलता कम हो जाता है ताप के बढ़ने पर, जिसके कारण मछली जो है दोस्तों अधिकतर छलांग लगाती है या सतह के ऊपर आने की कोशिश करती हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, ऐसे द्रव का उदाहरण दीजिए जो जल में घुलनशील होते हैं। दोस्तों जल में बहुत सारे द्रव घुलनशील होते हैं, जैसे सिरका हो गया, नींबू का रस हो गया, ये सभी जल में घुलनशील होते हैं। अगला प्रश्न है, ऐसे द्रव का उदाहरण दीजिए जो जल में अघुलनशील होते हैं। तो दोस्तों जल में बहुत सारे चीज़ अघुलनशील होते हैं, नहीं घुलते हैं, जैसे सरसों का तेल हो गया, नारियल का तेल हो गया, किरोसिन तेल हो गया, कोई भी तेल दोस्तों अधिकतर जल में नहीं घुलते हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, जल में रहने वाले जंतु एवं पादप ऑक्सीजन कैसे प्राप्त करते हैं? दोस्तों जल में जो जंतु और पादप रहते हैं वह जल में जो घुले ऑक्सीजन होते हैं वहाँ से ऑक्सीजन प्राप्त करते हैं।
अगला है दोस्तों, ताप के बढ़ाने पर गर्म जल में ऑक्सीजन की घुलनशीलता पर क्या फर्क पड़ता है? तो पहले भी बता चुके हैं दोस्तों, अगर आप ताप को बढ़ाइएगा तो ऑक्सीजन का जो घुलनशीलता है दोस्तों वो जल में क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, कमी हो जाएगा, ठीक है। तो जल में ऑक्सीजन की घुलनशीलता में कमी हो जाती है कब? जब हम ताप को बढ़ाते हैं तब। तो गर्म जल में कम ऑक्सीजन घुलेगा और ठंडा जल में अधिक ऑक्सीजन घुलेगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला है दोस्तों, ऐसे पदार्थ जिनसे होकर वस्तुओं को देखा जा सकता है उन्हें क्या कहा जाता है? तो जिनसे वस्तुओं को देखा जा सकता है उसको बोलते हैं पारदर्शी पदार्थ, और जिनसे होकर नहीं देखा जा सकता है उसको बोलते हैं अपारदर्शी पदार्थ। पारदर्शी पदार्थ का उदाहरण है दोस्तों कांच है, जल है, प्लास्टिक है, हवा है, इस सबसे हम लोग आसानी से आर पार देख सकते हैं। ऐसे पदार्थ जिससे होकर वस्तुओं को नहीं देखा जा सकता है, तो कोई भी पदार्थ जिसे वस्तु को हम लोग आर पार नहीं देख सकते हैं वैसे पदार्थ को दोस्तों क्या बोलते हैं, अपारदर्शी पदार्थ। इसका उदाहरण क्या होगा दोस्तों? तो धातु, गत्ता, लकड़ी, इससे हम लोग किसी दूसरे पदार्थ को नहीं देख सकते हैं। अगला है दोस्तों, वैसे पदार्थ जिनसे होकर वस्तुएं अस्पष्ट या धुंधली दिखाई देती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो अस्पष्ट या धुंधली दिखाई देगा, क्लियर दिखाई नहीं देगा दोस्तों, मतलब थोड़ा सा दिखाई देगा आर पार, तो वैसे वस्तुओं को हम लोग बोलेंगे, वैसे पदार्थ को बोलेंगे पारभासी पदार्थ। पानी में तैरने वाली वस्तुएं क्या होती हैं दोस्तों, कैसी होती है? तो हल्की होती है। पानी में डूब जाने वाली वस्तुएं दोस्तों कैसी होती हैं? भारी होती हैं। तो दोस्तों इस तरह हम लोग क्लास सिक्स के चैप्टर जो चार है उसको कंप्लीट कर चुके हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें। दोस्तों आशा करते हैं यह सारा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा और ncert को पढ़ने में आपको बहुत अब आसानी होगा और ncert के लाइन बाय लाइन हम यहाँ पे कंप्लीट करा चुके हैं। और आपसे रिक्वेस्ट करते हैं दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद दोस्तों।